तो इससे पहले के क्लास नंबर 22 में 30 सेकेंड और 31 सेकेंड्स के बीच में मतलब 912 फ्रेम तक इस स्टोरी का एडिटिंग हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसके आगे का एडिटिंग करेंगे। उससे पहले क्या करते हैं, अभी तक जितना भी स्टोरी एडिट हुआ है उसको प्ले करके देख लेते हैं कि कैसा बना है।
दूर एक जंगल में टूनी चिड़िया अपने दोनों बच्चों के साथ घोंसले में बैठी हुई थी। तभी उसका बच्चा बोला,
माँ, मुझे बहुत तेज भूख लगी है, कुछ खाने को दो ना। बेटा, अभी तो कुछ खाने के लिए नहीं है, मैं अभी जंगल से तुम दोनों के लिए कुछ खाने के लिए लेकर आती हूँ। माँ, आप जल्दी तो आ जाओगी ना, मुझे बहुत तेज भूख लगी है। हाँ बेटा, मैं जंगल से कुछ खाने के लिए जल्दी लेकर आती हूँ।
और टूनी चिड़िया वहाँ
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वो जो चाइल्ड बर्ड है उसका टॉकिंग ख़त्म हो रहा है, फिर भी ये चाइल्ड बर्ड टॉकिंग कर रहा है। तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ है तो इसको सही करते हैं। यहाँ पे चेक करते हैं कि किस तरह से सही होगा। तो जिस सीन में मिस्टेक हुआ है उस सीन के फर्स्ट की फ्रेम पे आ जाना है। उसके बाद फर्स्ट क्लिक करके बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना है। इधर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कुछ नंबर लिखा हुआ है थ्री थ्री फोर। तो ये नंबर लिखा हुआ है थ्री थ्री फोर, तो इसलिए यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो गया है। तो मैं आपको बताती हूँ, समझाती हूँ कि कैसे इस नंबर की वजह से मिस्टेक हुआ है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर आ जाना है। जैसे ही आप अंदर आएंगे, यहाँ पे आप ब्लू लाइन देख रहे हैं, ये ब्लू लाइन यहाँ पे थ्री थ्री फोर के पास पे है। तो इसका मतलब यही है कि ये जो थ्री थ्री फोर फ्रेम है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सीन। तो वहाँ पे जो नंबर लिखा था वहाँ पे अगर आप जो भी नंबर टाइप कर देंगे वहीं से सीन स्टार्ट हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट फ्रेम से स्टार्ट करेंगे, प्लेइंग करेंगे। तो बैक जाएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, वो जो की फ्रेम था जहाँ पे सीन स्टार्ट हो रहा है इससे पीछे है, तो पीछे जाते हैं, बैक जाते हैं और ये जो की फ्रेम है यहाँ पे आएंगे, टाइमलाइन को लाइन को रखेंगे और बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके तो इस नंबर को डिलीट करेंगे और यहाँ पे वन लिखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्ले करके देखते हैं।
माँ, आप जल्दी तो आ जाओगी ना, मुझे बहुत तेज भूख लगी है। हाँ बेटा, मैं जंगल से कुछ खाने के लिए जल्दी लेकर आती हूँ।
और टूनी चिड़िया वहाँ।
तो अब जाके ये सही हो चुका है। अब सेकंड मिस्टेक क्या था कि ये जो चाइल्ड बर्ड करेक्टर है ये गुड़िया, उसका आइज़ ब्लिंकिंग नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करती हूँ, उसके बाद ऊपर टाइमलाइन में ये जो ब्लू लाइन है उसको मैं आगे करती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ऑरेंज बर्ड है, गुड़िया चिड़िया है, उसका आइज़ ब्लिंकिंग नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इस बैकग्राउंड के अंदर आएंगे। उसके बाद ये जो बर्ड है इसके बर्ड्स के अंदर जाएंगे, बर्ड्स के अंदर डबल क्लिक करके बर्ड्स के अंदर जाएंगे। इसके बाद हेड के अंदर जाएंगे डबल क्लिक करके, उसके बाद आइज़ को सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप आइज़ को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे दोनों आइज़ है जो सिंगल सिंगल सिलेक्ट हो रहा है। जब भी आपका जो आइज़ ब्लिंकिंग एनिमेशन किया हुआ रहेगा तो आप अगर एक आइज़ को सिलेक्ट करेंगे तो दोनों आइज़ ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक आइज़ सिलेक्ट हो रहा है, इसका मतलब आइज़ ब्लिंकिंग नहीं किया हुआ है। तो हमें यहाँ पे आइज़ ब्लिंकिंग करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे आइज़ ब्लिंकिंग कर देते हैं, इससे आप भी सीख जाएंगे कि किस तरह से आइज़ ब्लिंकिंग किया जाता है।
तो आइज़ ब्लिंकिंग करने के लिए आपको फ़र्स्ट आइज़ को सिलेक्ट करना है, उसके बाद शिफ्ट बटन प्रेस करके, कीबोर्ड का शिफ्ट बटन प्रेस करके दोनों आइज़ को एक साथ सिलेक्ट करना है। उसके बाद ऊपर साइड में दो आईब्रो है तो उसको भी आपको कीबोर्ड पर शिफ्ट बटन प्रेस करके दोनों आईब्रो को सिलेक्ट करना है। चारों चीज़ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप प्रॉपर्टीज़ में देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्रुप में दिखेगा। तो इसको आपको सैम्बल में करना है, ग्राफिक में करना है, तो राइट क्लिक कीजिए और कन्वर्ट टू सैम्बल करके ओके कर दीजिए। जैसे ही आप कन्वर्ट टू सैम्बल करके ग्राफिक करेंगे तो इस आइज़ को पकड़ के मैं इधर राइट साइड करती हूँ तो ये सारा चीज़ एक ही साथ सेलेक्ट होकर राइट साइड में हो जाता है। कंट्रोल जेड करके वापस अपनी जगह पे करके इसको डबल क्लिक करके इस आइज़ के अंदर जाते हैं और आइज़ को जूम करके फोकस कर लेते हैं आइज़ के ऊपर। इसके बाद आइज़ ब्लिंकिंग करने के लिए आपको क्या करना होगा, सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको ये जो आइज़ का वाइट वाला पार्ट है उसको आपको कॉपी करके पेस्ट करना है न्यू लेयर पे। तो वो कैसे करेंगे, तो आपको आइज़ के अंदर डबल क्लिक करके जाना है, इस आइज़ पर डबल क्लिक करके अंदर जाएंगे। इसके बाद और अंदर जाएंगे और ये जो वाइट पार्ट्स है इसको हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। इस पर राइट क्लिक करेंगे और कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और बैक जाएंगे, इस एरो से बैक जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक न्यू लेयर बना के उस पर पेस्ट करना है। यहाँ पे प्लस के ऑप्शन पे न्यू लेयर बनाएंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके पेस्ट इन प्लेस करेंगे। तो यहीं पे आप वापस वहीं पे पेस्ट हो जाएगा। अब वैसा ही सेम प्रोसेस हम क्या करेंगे, ये जो सेकंड आइज़ है इसमें करेंगे। इस आइज़ पे डबल क्लिक करके अंदर जाएंगे और ये जो वाइट पार्ट है उस पर उसको कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और कॉपी करेंगे, बैक जाएंगे और बैक जाएंगे और ऊपर साइड में ये जो ऊपर वाले लेयर है इसको सिलेक्ट करेंगे और नीचे वाले लेयर को लॉक करेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, राइट क्लिक करके इसको पेस्ट करेंगे। तो अगर आप पेस्ट इन सेंटर करेंगे तो यहाँ पे सेंटर में पेस्ट हो जाएगा, इसलिए आपको पेस्ट इन प्लेस करना है। तो यहाँ पे कंट्रोल जेड करते हैं, उसके बाद पेस्ट इन प्लेस करते हैं। तो जैसे आप पेस्ट इन प्लेस करेंगे वहीं पे पेस्ट हो जाएगा जहाँ पे इसका आई है। अब हम क्या करेंगे, इसके पलक को कलर को इसमें करेंगे, फिल करेंगे। तो दोनों आइज़ को सिलेक्ट करेंगे और फिल में जाकर इसका जो आइज़ का पलक होता है उस तरह का कलर में इसको करना है। तो फिल में जाकर यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं कलर को, तो ऑरेंज कलर का सिलेक्ट किए हैं। यहाँ पे ये जो कलर है वो बहुत डार्क कलर है, तो इसको कलर को हम लाइट कलर में चेंज करेंगे। तो यहाँ फिल में जाएंगे और यहाँ पर ड्रॉप में जाएंगे और यहाँ पे ऊपर साइड में इसको करेंगे तो थोड़ा सा लाइट हो जाएगा। उसके बाद ओके करेंगे तो ये देख सकते हैं यहाँ पे लाइट कलर हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, लेयर नंबर टू को भी लॉक करना है। उसके बाद ऊपर साइड में प्लस का ऑप्शन पे क्लिक करके एक न्यू लेयर बनाना है। इधर साइड में आप देखेंगे ये शेप है, रेक्टेंगल शेप, तो इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम कलर में जाएंगे, फिल में जाएंगे और यहाँ पे कलर को सिलेक्ट करेंगे, ब्लू कलर को। उसके बाद यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप को ड्रॉ करेंगे। तो आपको माउस से इस तरह से रेक्टेंगल शेप को ड्रॉ करना है।
इस तरह से रेक्टेंगल शेप को ड्रॉ करने के बाद फ्री ट्रांसफॉर्म टूल को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद डबल क्लिक करके इस पूरे शेप को सिलेक्ट करेंगे और उसको आइज़ के पास इस तरह से लेके आएँगे और रोटेट करेंगे। और कुछ इस तरह से आपको सेट करना है आइज़ के पास इस शेप को। इसके बाद ऊपर जो थर्टी सेकेंड्स है, उतना आपको फ्रेम को इंक्रीज़ करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, ऊपर टाइमलाइन पे सारे फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे। अब जो नीचे के दो फ्रेम, दो लेयर में की फ्रेम लग गया है, उसको क्लियर की फ्रेम कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिफ्टी सेकेंड्स पे जाएँगे और राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको सिलेक्शन टूल पे राइट क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाता है। आपको सेकंड वाला ऑप्शन सब सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको ये जो शेप बना है ब्लू कलर का, इस शेप के कॉर्नर में आपको एक डॉट मिलेगा, उस डॉट को सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे जूम करके उस डॉट को दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं जूम कर ली, उसके बाद सब सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करके इस फर्स्ट वाले डॉट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको कीबोर्ड के शिफ्ट बटन प्रेस करके ये जो सेकंड डॉट है यहाँ पर, इसको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, कीबोर्ड का डाउन बटन है उसको प्रेस करना है। जैसे आप कीबोर्ड को डाउन बटन को प्रेस करेंगे तो ये ब्लू कलर का जो हमने शेप बनाया है वो इस तरह से नीचे की तरफ आने लग जाएगा। अब आपको सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे ये जो लाइन है, स्टॉक है, इसको आपको नीचे के साइड में इस तरह से करना है। इसके बाद ऊपर टाइमलाइन के पास जाना है और इन सारे फ्रेम को इस तरह से सिलेक्ट करके राइट क्लिक करना है। यहाँ पे उसके बाद आपको Create शेप ट्विन करना है। इससे पहले हम क्लासिक ट्विन करते थे। क्लासिक ट्विन तब किया जाता है जब कोई चीज़ सैम्बल में हो या फिर ग्राफिक में हो। तो यहाँ पे ग्राफिक में हमने नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पर Create शेप ट्विन पे क्लिक करेंगे क्योंकि ये शेप है। जैसे आप Create शेप ट्विन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे एक ऑरेंज कलर का एनिमेशन लग जाता है इसके ऊपर और ये स्मूथली इस तरह से एनिमेशन बन जाता है। अब आपको क्या करना है, ये जो शेप का लेयर है, ये जो थर्ड लेयर है, इस पर राइट क्लिक करके इसको मास्क करेंगे। तो राइट क्लिक करेंगे और मास्क के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप मास्क के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वो जो ब्लू कलर का जो शेप है वो हाइड हो जाएगा और इस तरह से आइज़ ब्लिंकिंग Create हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको फ्रेम को और ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे क्योंकि आइज़ ब्लिंकिंग हो ही जा रहा है, यही एनिमेशन बार बार होते रहेगा। तो हम रेस्ट करने के लिए क्या करेंगे, फ्रेम को इंक्रीज़ करेंगे। इस तरह से सारे लेयर को सिलेक्ट करके इंसर्ट फ्रेम करेंगे। अब हम क्या करेंगे, आईब्रो एनिमेशन करेंगे। तो आईब्रो लॉक है तो आईब्रो का लेयर को अनलॉक करेंगे और ये जो आईब्रो है इसको फर्स्ट क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद कीबोर्ड का शिफ्ट बटन प्रेस करके दोनों आईब्रो को सिलेक्ट करेंगे। राइट क्लिक करके कट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ऊपर वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे, प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके न्यू लेयर बनाएंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके पेस्ट इन प्लेस कर देंगे। इसके बाद फिर से राइट क्लिक करेंगे और डिस्ट्रीब्यूट टू लेयर करेंगे। इससे क्या होगा, दोनों आईब्रो अलग-अलग लेयर पे हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो आईब्रो है इसको यहाँ पे ग्रुप में है तो इसको हम क्या करेंगे, सैम्बल करेंगे, ग्राफिक में करेंगे। तो इस पर राइट क्लिक करके इसको ग्राफिक करेंगे, मतलब कन्वर्ट टू सैम्बल करेंगे। तो सबसे पहले ये जो फर्स्ट आईब्रो है इसको सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद इस पर राइट क्लिक करेंगे और कन्वर्ट टू सैम्पल पे क्लिक करेंगे। इसी तरह से ये जो सेकेंड आईब्रो है उस पर भी राइट क्लिक करेंगे और कन्वर्ट टू सैम्पल करेंगे और ओके करेंगे। इसके बाद ऊपर टाइमलाइन के पास आना है और दोनों जो फ्रेम है, लेयर है, उसको इस तरह से सिलेक्ट करके राइट क्लिक करना है और इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिफ्टी सेकेंड्स पर इसको नीचे की तरफ मूव करना है। तो फिफ्टी सेकेंड्स पे जाएंगे और इनको भी दोनों फ्रेम को, दोनों लेयर को सिलेक्ट करेंगे एक साथ और राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कीबोर्ड से डाउन बटन को सिलेक्ट करके नीचे की तरफ प्रेस करना है तो आईब्रो का जो नीचे की तरफ इस तरह से एनिमेशन हो जाएगा। अब आपको इसको स्मूथली एनिमेशन देने के लिए इस दोनों फ्रेम को, दोनों लेयर को इस तरह से सिलेक्ट करके क्लासिक ट्विन करना है। तो अब यहाँ पे प्ले करेंगे तो यहाँ पे इस तरह का एनिमेशन बनके तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे कंप्लीट आइज ब्लिंकिंग एनिमेशन बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, बैक जाएंगे, ये जो एरो का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और सीन वन पे चले जाएंगे। उसके बाद फिट इन विंडो करेंगे और यहाँ पे हम सीन वन में हैं तो डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे। सैम्पल टू में हम आ चुके हैं और यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम पे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट सीन का फर्स्ट फ्रेम से स्टार्ट होकर यहाँ पे सेवन सेकेंड से आगे तक का यहाँ पर ख़त्म हो रहा है। जो फर्स्ट सीन का है यहाँ पे सेवन सेकेंड से आगे का ख़त्म हो रहा है और जो सेकेंड सीन का जो स्टार्टिंग है वो यहाँ पर एट सेकेंड से थोड़ा सा पीछे है और ये भी सेकेंड सीन का ही है। और आगे जाते हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन तक, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन तक थर्ड सीन स्टार्ट हो रहा है और ट्वेंटी सेवन के थोड़ा सा पीछे सेकंड सीन का एंडिंग हो रहा है और यहाँ पर थर्ड सीन का एंडिंग यहाँ पर हो रहा है, नौ सौ बारह फ्रेम पे हो रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फोर्थ सीन का स्टार्टिंग करेंगे एडिटिंग। तो यहाँ पे प्ले करके पहले ऑडियो को देखते हैं।
दूसरी तरफ उसी जंगल में कालू नाम का एक कौवा भी रहता था। वह दिन भर झूठ बोलता था।
तो फोर्थ सीन में हमें ये बनाना है कि दूसरी तरफ कालू नाम का एक कौवा रहता था एक दूसरी जंगल में, तो उस सीन को बनाना है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो यहाँ पे एक बैकग्राउंड को ओपन करेंगे। तो फाइल में जाएंगे और यहाँ पे दिस पीसी में जाकर मेरे पास जो बैकग्राउंड है उसको मैं ओपन करती हूँ। तो यहाँ पे जो बैकग्राउंड नंबर वन है बी जी वन, उसको ओपन करती हूँ। तो ये जो बी जी वन है, यहाँ पे जितने भी बी जी बने हुए हैं वो मैंने ही बनाया है। तो यहाँ पे ओपन करते हैं, राइट क्लिक करके ओपन। तो ये कुछ इस तरह का बैकग्राउंड है, इसको फिट इन विंडो करते हैं। तो यहाँ पर सिलेक्शन टूल सेलेक्ट करके यहाँ पे फिट इन विंडो करेंगे। तो ये जो हैवी फाइल होता है इसी की वजह से स्लो वर्क करता है, इसलिए यहाँ पे स्लो वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रात का सीन बना हुआ है। ऊपर वाले लेयर में रात का सीन बना हुआ है। अगर ऊपर वाले लेयर को हाइड करेंगे तो आपको दिन का सीन भी यहाँ पे नीचे वाले लेयर का शो होने लग जाएगा। तो ये सीन तो अभी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, इस सीन पे हम नहीं बनाएंगे, इस बैकग्राउंड को नहीं लेते हैं, कोई और बैकग्राउंड को लेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे बी जी टू को ओपन करते हैं।
देखते हैं कैसा बैकग्राउंड है, फिट इन विंडो करते हैं। तो ये बीजी भी सही नहीं लगेगा और जो स्टोरी है ना उसके अकॉर्डिंग ये बीजी भी सही नहीं लगेगा। तो थर्ड बीजी को ओपन करते हैं, इसको फिट इन विंडो करते हैं, हंड्रेड के पास आके फिट इन विंडो करेंगे। उसके बाद ये रात का सीन है, तो ऊपर वाले लेयर को हाइड करेंगे तो नीचे का जो भी लेयर में सीन बना हुआ है वो यहाँ पे शो होने लग जाएगा। तो मुझे लगता है ये वाला सीन हम यूज कर सकते हैं, ये वाला बैकग्राउंड। तो इस पर फ्रेम पे राइट क्लिक करके इस फ्रेम को कॉपी कर लेते हैं, नीचे वाले जो लेयर का फ्रेम है बैकग्राउंड को। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टोरी का जो प्रोजेक्ट है उसमें जाएंगे और यहाँ पर, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट फ्रेम करेंगे और पुट डुप्लीकेट आइटम यहाँ पे क्लिक करके ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ये बैकग्राउंड आ जाएगा। इसके बाद इस बैकग्राउंड पे राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू सैम्पल करके ओके करना है। तो यहाँ पे हमने जो बीजी का जो फाइल को ओपन किया है उसको यहाँ पे क्लोज़ करेंगे। तो ये सारे फाइल को क्लोज़ करेंगे क्योंकि फिर वो जो काम होता है स्लो वर्क होने लग जाता है, इसलिए यहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ को यहाँ पे नहीं रखेंगे। इसके बाद इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा कुछ अलग-अलग चीज़ बना हुआ है। जैसे कि ये ट्री है, इसको इस तरह से मूव कर सकते हैं आप, इस ट्री को भी इस तरह से मूव कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका ये जो बैकग्राउंड है मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैकग्राउंड को और सेलेक्ट करेंगे, इस तरह से फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे तो ये सारा सेलेक्ट हो जाएगा। अब इस पर राइट क्लिक करके इसको भी कन्वर्ट टू सैम्पल करके ओके करेंगे। इतना करने के बाद यहाँ पे कैरेक्टर को पेस्ट करना है, जैसे कि कालू कौवा जो है उसको यहाँ पे पेस्ट करना है स्टोरी के अकॉर्डिंग। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे कैरेक्टर वाला जो एफ एल ए फाइल है उसको ओपन कर लेते हैं। तो इस कैरेक्टर वाले फाइल को ओपन करेंगे। इसके बाद ये थोड़ी देर में ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ जो हंड्रेड परसेंट लिखा आ रहा है उस पर क्लिक करके यहाँ पे शो ऑल करेंगे तो यहाँ पे जितना भी कैरेक्टर्स है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, कालू कौवा को कॉपी करेंगे। तो इस कालू कौवा पे जूम करेंगे और सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करके इस कौवे को कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और कॉपी करेंगे। उसके बाद प्रोजेक्ट पे जाएंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, इसको लॉक कर देंगे। इस बैकग्राउंड को लॉक करने के बाद ऊपर न्यू लेयर पे क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट इन सेंटर करेंगे। उसके बाद इसको फ्लिप करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करेंगे और फ्लिप कर देंगे। इसके बाद इसको साइज़ को इसको बड़ा करेंगे तो फ्री ट्रांसफॉर्म टूल को सिलेक्ट करेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से बड़ा करेंगे। इसके बाद इसका पोजीशन सेट कर लेंगे। पोजीशन सेट करने के बाद यहाँ पे हम बैक जाते हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कंट्रोल माइनस या शो ऑल करके यहाँ पे जूम आउट कर लेंगे स्टेज को। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस बैकग्राउंड को इस तरह से जूम करेंगे तो ये कैरेक्टर के साथ भी बैकग्राउंड जूम हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे सेट कर लेती हूँ अच्छे से, इसको और जूम कर लेते हैं। उसके बाद फिट इन विंडो करके इस कैरेक्टर को सेंटर में यहाँ पे स्टेज के सेंटर में यहाँ पे रखेंगे। अब हम क्या करेंगे, स्टोरी को प्ले करके देखते हैं कि क्या सीन बनाना है।
दूसरी तरफ़ उसी जंगल में कालू नाम का एक कौवा भी रहता था। वह दिन भर भर झूठ बोलता था। झूठ बोलकर कालू कौवा पक्षियों को बहुत परेशान करता था। कालू कौवे को आसमान में परेशान करता था।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करके इंसर्ट फ्रेम करेंगे। तो यहाँ पे कंट्रोल माइनस करके इस स्टेज के साइज़ को छोटा कर लेंगे। उसके बाद इस बैकग्राउंड को इस तरह से खींचेंगे ताकि जूम इन वाले इफेक्ट यहाँ पे देना है इसलिए। उसके बाद इस कैरेक्टर्स को इस तरह से बीच में रखेंगे इस बैकग्राउंड को। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर टाइमलाइन पे जाएँगे और फ्रेम पे राइट क्लिक करके Create क्लासिक ट्विन देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्ले करके देखते हैं।
दूसरी तरफ़ उसी जंगल में कालू नाम का
तो ये जो करेक्टर है इसमें कोई भी एनिमेशन यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ही फ्रेम बना हुआ है, इसलिए एनिमेशन इसमें नहीं दिया गया है। इसलिए हम क्या करेंगे, इस सारे फ्रेम को इस तरह से दोनों फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करके इंसर्ट फ्रेम करके इसके फ्रेम को इंक्रीज करके बैक जाएंगे। तो हम यहाँ पर एक की फ्रेम लग गया है, तो इसके अंदर जाएंगे तो की फ्रेम लग जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे, क्लियर की फ्रेम कर लेंगे। तो इस सीन का जहाँ से स्टार्टिंग है वहाँ से यहाँ पे प्ले करके देखते हैं।
दूसरी तरफ़ उसी जंगल में कालू नाम का एक कौवा भी रहता था। वह दिन भर झूठ बोलता था। झूठ बोलकर कालू कौवा पक्षियों को बहुत परेशान करता था। कालू कौवे को आसमान में
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे। अब हम क्या करेंगे, बैक जाएंगे और यहाँ पर एक और यहाँ पे क्या करेंगे, राइट क्लिक करके इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे, क्योंकि इसी बैकग्राउंड में इसी सीन में हमें अभी यहाँ पे बनाना है। जो क्या है, कालू वहाँ पे आसमान में देखता है कि चिड़िया वहाँ से फ्लाइंग करते हुए जा रही है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, जूम आउट कर लेंगे, क्योंकि आसमान में उड़ते हुए जाना है तो बर्ड्स को, तो वो देखेगा, इसलिए जूम आउट कर लेते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस बैकग्राउंड को डुप्लीकेट सैम्पल करेंगे राइट क्लिक करके। डुप्लीकेट सैम्पल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो इसमें अगर चिड़िया को ऐड करेंगे तो पीछे जो बैकग्राउंड हमने यूज़ किया है, जो अभी सीन बनाया है, उसमें भी चिड़िया ऐड हो जाएगी ऑटोमेटिक। इसलिए आपको जो भी चेंज करना है तो आपको डुप्लीकेट सैम्पल करके चेंज करना है। तो अब यहाँ पे फिर से प्ले करके देखते हैं।
कालू कौवे को आसमान में टूनी चिड़िया दिखाई दी। कालू
तो यहाँ पे स्टॉप करेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्टॉप करने के बाद यहाँ पर हम फ्रेम को इंक्रीज़ करेंगे, राइट क्लिक करके इंसर्ट फ्रेम पे क्लिक करेंगे, क्योंकि यहीं तक सीन है, वो जो फ्लाइंग करते हुए जाती है वहीं तक सीन है। अब हम बैकग्राउंड को इस तरह से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद तो यहाँ पे हमें चाहिए टूनी चिड़िया जो कि फ्लाइंग करते हुए जाए। तो हम क्या करेंगे, करेक्टर में चले जाएंगे और यहाँ पर वो जो फ्लाइंग वाली जो टूनी चिड़िया है उसको यहाँ पे लेंगे, कॉपी करेंगे। तो शो ऑल करके यहाँ पर ये जो कैरेक्टर है यहाँ पे एंडिंग में है तो इसको जूम करेंगे। उसके बाद सिलेक्शन टूल सेलेक्ट करेंगे।
और इस पर राइट क्लिक करके इसको कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और कॉपी पे क्लिक करके वो जो स्टोरी वाला प्रोजेक्ट है उसमें जाएंगे और इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे। तो यहाँ पे डुप्लीकेट सिंबल तो हमने किया ही नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, बैक जाएंगे और ये जो बैकग्राउंड है इसको डुप्लीकेट सिंबल करेंगे, क्योंकि अगर इसमें डुप्लीकेट सिंबल नहीं करेंगे तो इसमें यहाँ पर चिड़िया को ऐड करेंगे तो उस वाले सीन में भी चिड़िया ऐड हो जाएगी। तो डुप्लीकेट सिंबल करने के लिए इस बैकग्राउंड पे राइट क्लिक करना होगा। इस बैकग्राउंड पे सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके डुप्लीकेट सिंबल पे क्लिक करके ओके करें। उसके बाद डबल क्लिक करके इस बैकग्राउंड के अंदर चले जाए। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट सीन पे आके ये जो प्लस वाला साइन है उससे न्यू लेयर बनाए। उसके बाद राइट क्लिक करके पेस्ट इन सेंटर करके करेक्टर को पेस्ट करें। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा बड़ा करेंगे और यहाँ पर ऊपर साइड में स्काई के पास यहाँ पे रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्लाइंग करना है ना, तो हम ऑडियो को यहाँ पे लेके आएंगे। तो ऑडियो को लाने के लिए इस ऑडियो पे राइट क्लिक करके स्प्लिट ऑडियो पे क्लिक करें। तो अब इस ऑडियो के की फ्रेम को कॉपी करेंगे तो राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे कॉपी फ्रेम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये जो बैकग्राउंड है इस बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करके इसके अंदर आएंगे और यहाँ जो प्लस का ऑप्शन है उस पर क्लिक करके एक न्यू लेयर बनाएंगे। उसके बाद इस न्यू लेयर का जो ये फर्स्ट फ्रेम है उस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट फ्रेम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑडियो पेस्ट हो जाएगी।
कालू कौवे को आसमान में टूनी चिड़िया दिखाई दी। कालू
तो यहाँ पर 108 फ्रेम तक हमें क्या करना है, चिड़िया का जो फ्लाइंग एनिमेशन यहाँ पे करना है स्टोरी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस चिड़िया को सिलेक्ट करेंगे और इसको आगे की तरफ इस तरह से मूव करेंगे। इस तरह से मूव करने के बाद इसको थोड़ा सा इसको थोड़ा सा पीछे करेंगे। ऊपर आप टाइमलाइन के पास जाएंगे और लेयर को सिलेक्ट करके क्लासिक ट्विन करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो कालू कौवा है ये ऊपर की तरफ चिड़िया को देखते हुए यहाँ पे सीन बनाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो कालू है उसको डुप्लीकेट सिंबल करके करेंगे, क्योंकि पीछे का जो सीन हमने बनाया है उसमें भी ये ऊपर की तरफ हो जाएगा, इसीलिए कुछ चेंज करना है आपको तो उसको डुप्लीकेट सिंबल करना पड़ेगा। तो इस करेक्टर पे राइट क्लिक करके डुप्लीकेट सिंबल पे क्लिक करके ओके क्लिक करें। उसके बाद करेक्टर के अंदर चले जाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो हेड है इसको सिलेक्ट करेंगे और इसको भी डुप्लीकेट सिंबल करेंगे। तो इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे डुप्लीकेट सिंबल कर देंगे। उसके बाद ओके करेंगे। उसके बाद टूल बार में फ्री ट्रांसफॉर्म टूल को सिलेक्ट करेंगे और इसका ये जो पॉइंट है यहाँ पे लगा हुआ है ऑटोमेटिक, इसको ऊपर की तरफ कर देंगे। आपको पॉइंट लगा के ऊपर करना है, उसके बाद बैक आना है, उसका फिट इन विंडो करके यहाँ पे प्ले करते हैं।
कालू कौवे को आसमान में टूनी चिड़िया दिखाई दी। कालू टूनी के
तो ये सीन भी बन गया है। अब हम क्या करते हैं, इसको बैक जाते हैं, एरो से बैक जाएंगे और टाइमलाइन के पीछे जाएंगे, यहाँ स्टार्टिंग सीन पे जाएंगे और यहाँ प्ले करेंगे।
कालू कौवे को आसमान में टूनी चिड़िया दिखाई दी।
तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक कैमरा जूम इन इफेक्ट दे देते हैं। तो ये जो फर्स्ट फ्रेम है, इस फर्स्ट फ्रेम के स्टार्टिंग सीन में आने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंसर्ट की फ्रेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करते हैं, जूम आउट कर लेते हैं और इसको बैकग्राउंड को थोड़ा सा इस तरह से खींचना है। खींचने के बाद इसको बीच में इस तरह से सेट करना है, फिट इन विंडो करेंगे। अब टाइमलाइन के पास जाके राइट क्लिक करके क्रिएट क्लासिक टीन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्ले करेंगे।
कालू कौवे को आसमान में टूनी चिड़िया दिखाई दी। कालू टूनी।
तो ये सीन बन चुका है। तो हम यहाँ पे बैक जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं 45 सेकेंड्स तक ये सीन बन चुका है। तो इसके आगे का जो भी स्टोरी एडिटिंग करना है वो अगले वीडियो में, अगले क्लास में हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे मैंने जो भी कुछ यहाँ पे बताया है आपको सिर्फ उसको देखना नहीं है, मतलब आपको सिर्फ वीडियो नहीं देखना है, आपको साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करना है। आपको अपना लैपटॉप को ऑन रखना है साथ में और यहाँ पे मैं जो भी प्रोसेस बताती हूँ उसको आपको साथ ही साथ में प्रैक्टिस करके देखना है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप वीडियोस को बार बार देखिए, क्योंकि अगर एक बार में यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा, अगर आप एक चीज़ को यहाँ पे प्रोसेस करते रहेंगे तो यहाँ पे मैं जो दूसरा स्टेप बता रही हूँ वो आपको यहाँ पे प्रोसेस नहीं होगा। इसीलिए आप वीडियोज़ को बार बार देखा कीजिए। और हाँ, अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट भी कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में।